हेलो मेरे प्यारे बच्चों। बच्चों, मैं आप लोगों से बहुत इंपॉर्टेंट बात कहना चाहती हूँ कि आप लोगों को अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के सॉल्यूशन चाहिए तो मैंने अपने वेबसाइट में प्रीवियस ईयर के तीन साल के क्वेश्चन के सॉल्यूशन अपलोड कर दिए हैं। वहाँ जाके आप इजीली प्रिंट आउट निकाल सकते हैं डाउनलोड करके, ठीक है। तो वो आप बिल्कुल प्रैक्टिस कीजिएगा, आपको एग्जाम में उससे बहुत फ़ायदा मिलेगा। और इस वीडियो को अपने सारे दोस्तों को शेयर करना ना भूलें और उनको ये ज़रूर बताएं कि मैम पूरी तैयारी करवा रही हैं सारे सब्जेक्ट की, तो इसलिए आप मैडम का चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। और आप बच्चे जो चैनल सब्सक्राइब कर चुके हैं उनको बहुत सारा प्यार दिल से अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए वीडियोस, और उनको भी शेयर करने, उनको भी सब्सक्राइब करने को कहिए, क्योंकि इस चैनल में मिलने वाला है आपको पढ़ाई से रिलेटेड सारे स्टडी मटेरियल जो कि आपको पास होने, ना कि सिर्फ पास होने में बल्कि आपको 95 प्लस स्कोर करने में मदद करेगी। एग्ज़ाम के लिए स्पेशल टिप्स और भी बहुत कुछ, ग्रामर, इंग्लिश सब कुछ मिलेगा बच्चे। एक बार प्लेलिस्ट जाके ज़रूर चेक कीजिएगा। असाइनमेंट्स भी मिलेंगे आपको, आने वाले फरवरी के असाइनमेंट्स आपको पूरे मिलने वाले हैं। इसलिए अगर मेरी ये मेहनत आपको अच्छी लग रही है तो लाइक ज़रूर कर दीजिए और आने वाले समय में ऐसे ही अपना साथ बनाए रखें। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। आज हम इंग्लिश मीडियम बच्चों के लिए MATHS का इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आए हैं चैप्टर वन का, पॉलिनोमियल में से। तो चलिए हम जल्दी जल्दी से इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन विद सॉल्यूशन देखने वाले हैं। सॉल्यूशन आपको प्रैक्टिस करना है बच्चे, जितना आप अच्छे से प्रैक्टिस करोगे उतना आप अच्छा स्कोर करोगे। तो देखिए ये है आपका ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस। ये बहुत ही इजी इजी क्वेश्चन है, दो मिनट में इसके आंसर निकल जाते हैं। अगर आपको ये नहीं बन रहा है तो आप मेरा MATHS का सैम्पल पेपर जाके वीडियो देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में मैंने बहुत अच्छे से सब सॉल्व करवाया हुआ है। सेम क्वेश्चन ना होके लेकिन उससे मिलता जुलता क्वेश्चन आपको ज़रूर मिल जाएगा, लेकिन आपको पता चल जाएगा कि सॉल्व करना कैसे है। देखिए ये 2017 में आया है, ये भी 2017, ये भी 2017। मैंने सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन छांट के आपके लिए लेकर आई हूँ बच्चे। इसका आंसर भी दिया हुआ है। देखिए ये सारे 2020 में आए थे, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चे आप लोगों के लिए। बस इतना कर लोगे ना आप लोग, 80% क्वेश्चन इसी में से आएंगे, मैं बता रही हूँ आपको 80% क्वेश्चंस। देखिए इसमें सॉल्यूशन दिया हुआ है, ठीक है। तो ये है आपका फिल इन द ब्लैंक, तो फिल इन द ब्लैंक का भी आंसर नीचे दिया हुआ है। देखिए इसमें लगभग 12 फिल इन द ब्लैंक्स है, इसका आंसर यहाँ पे है। फिर ट्रू फॉल्स, ट्रू फॉल्स का भी आंसर नीचे दिया हुआ है, आप इसको पढ़कर समझकर ट्रू फॉल्स को देख लीजिएगा। अब देखिए ये है हमारे बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि 2018 में आए हैं, ठीक है। वैल्यू निकालना है हमको पॉलिनोमियल का, लाइन से दिया हुआ है, बस उसमें जो एक्स की वैल्यू दी हुई है उसको पुट करेंगे और सॉल्यूशन निकालेंगे। कितना आसान है देखिए।
फिर हमको यहाँ पे देखिए 2017 में आया है ये क्वेश्चन, इसमें हमको चेक करना है कि x प्लस वन इस पॉलिनोमियल का फैक्टर है कि नहीं। तो कैसे पता करेंगे, देखिए x प्लस वन का अगर वैल्यू हम निकालेंगे तो माइनस वन आता है, माइनस वन को हम x की जगह पुट करके देखेंगे। देखिए अगर वो ज़ीरो को सेटिस्फाई करता है, यानी कि वो अगर ज़ीरो आता है तो वो पॉल वो फैक्टर है, नहीं आया यानी कि वो नहीं है फैक्टर, ठीक है। इस तरीके से ये क्वेश्चन भी सॉल्व करेंगे। बहुत इजी क्वेश्चन है बच्चे, एक बार अगर आप समझ जाओ। देखिए इसमें भी हमको x is equal to two put करके सॉल्यूशन देखना है, ज़ीरो आ गया मतलब वो उसका फैक्टर है। आइए देखिए ये तो पूरा हमको फाइंड डिविडेंड, तो डिविडेंड का फॉर्मूला होता है, फॉर्मूला लगा है और बस निकाल लिए। ये देखिए रिमाइंडर थ्योरम, अब रिमाइंडर थ्योरम से हमको इसमें रिमाइंडर पता करना है। तो ये है इसका सिंपल सा फॉर्मूला जिसके हिसाब से हमने निकाल। देखिए ये क्वेश्चन भी 2019 में आया है, के फैक्टर निकालना है हमको, तो के P one is equal to zero है तो एक्स का मान हमने रख दिया, एक्स का वैल्यू वन और के हमारा निकल गया। वैसे ही देखिए ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें हमको ज़ीरोस पता करने हैं, तो सम ऑफ ज़ीरो और प्रोडक्ट ऑफ ज़ीरो दोनों का फॉर्मूला लगाए और निकल गया आंसर। तो ये सारे क्वेश्चंस आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चे। मैं बार बार बोलती हूँ जितना आप प्रैक्टिस करोगे उतना आप अच्छा करते जाओगे। बस आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के सॉल्यूशंस मैंने जो वेबसाइट में प्रोवाइड किए हुए हैं, डिस्क्रिप्शन आपको लिंक मिल जाएगा, वो आप डाउनलोड कर लीजिए, उसको बहुत अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए। साथ में मेरे ये सारे जो क्वेश्चंस मैं चैप्टर वाइज दे रही हूँ हर सब्जेक्ट का, उसको प्रैक्टिस कीजिए। असाइनमेंट के क्वेश्चंस प्रैक्टिस कीजिए, जो सैम्पल पेपर मैंने करवा रखा है अपने चैनल में उसको प्रैक्टिस कीजिए। आपको 95 प्लस स्कोर करने से कोई नहीं रोक सकता, दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती, इसकी गारंटी मैं देती हूँ। बस आपको पूरे भक्ति श्रद्धा से बस प्रैक्टिस करते जाना है, करते जाना है, करते जाना है। बस आप पढ़ाई करनी है बच्चे, और कुछ भी नहीं करना है। देखिए ये भी 2020 में आया है, रिमाइंडर ज़ीरो है, ये हमको प्रूव करना है। ज़ीरो आ गया मतलब प्रूव हो गया, ठीक है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, आप इसको ज़रूर से प्रैक्टिस कीजिएगा। सॉल्यूशन भी प्रोवाइड कर रही हूँ मैं, आप क्या चाहिए आपको, सारे चैप्टर्स के आपको ऐसे मिलते जाएंगे। ये भी 2020 में आया है, देखिए। तो ये सारे क्वेश्चंस आपको बहुत अच्छे से सॉल्व करने हैं। अगर आपको कोई दिक्कत आ रही है तो आप इंस्टाग्राम में मुझसे बात कर सकते हैं, आपको पर्सनल गाइडेंस भी मैं दूंगी, मैं पर्सनल गाइडेंस भी देती हूँ बच्चों को। अगर आपको कोई दिक्कत है तो आप मुझे टेलीग्राम चैनल में भी फॉलो कर सकते हैं, ज्वाइन करके मेरा टेलीग्राम चैनल, उसमें मैं सारे जो pdf है वो प्रोवाइड करवाती हूँ वीडियो के आने के कुछ दिनों के बाद। और आप लोगों से रिक्वेस्ट है, आप लोग प्लेलिस्ट में जाके एक बार मेरे सारे वीडियोस देखिए जो कि स्टडी टिप्स वाले हैं, उससे आपको स्टडी टिप्स यानी कि आपको कैसे 95 प्लस स्कोर करना है उसके सारे मैंने राज वहाँ पे खोले हैं, तो वो भी जाके आप ज़रूर देख लीजिए। तो ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं उम्मीद करती हूँ कि आज ही आप पूरा प्रैक्टिस करके पक्का कर लोगे, क्योंकि practice makes the man perfect. बस ये चीज़ याद रखिएगा, जितना आप प्रैक्टिस करते जाएंगे उतना आप परफेक्ट होते जाएंगे, और जितना आप लिख लिख के प्रैक्टिस करेंगे वो आपके दिमाग में बैठता है। कोई भी सब्जेक्ट हो उसको आपको याद करके लिख के ही प्रैक्टिस करना है, और MATHS तो प्रैक्टिस करने से ही होएगा। तो मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करोगे। यहाँ पे हमारा चैप्टर ख़त्म होता है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, मस्त रहिए। आपको मोटिवेटेड रखने के लिए मैंने एक नया चैनल लॉन्च किया है जिसका नाम है आपकी डियर मैम। तो अगर आप मोटिवेटेड रहना चाहते हैं और लाना चाहते हैं एग्जाम में 90 प्लस, तो उस चैनल को ज़रूर Subscribe कीजिए।
APNA COOL SCHOOL dot com लिखना है और मेरा वेबसाइट आ जाएगा। कुछ इस पेज में आप पहुंचेंगे और इस पेज में पहुंचने के बाद आपको सबसे पहले होम, फिर असाइनमेंट, उसके बाद स्टडी मटेरियल और उसके बाद क्वेश्चन पेपर्स। तो क्वेश्चन पेपर में जाएंगे आप, क्लिक करेंगे तो आपको वहाँ पे तीन ऑप्शन मिलेंगे। सबसे पहले सैम्पल पेपर क्वेश्चंस यानी कि सैम्पल पेपर, उसके बाद आपको मिलेगा प्रीवियस ईयर पेपर, उसके बाद मिलेगा आपको प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्यूशन। जी हाँ, अगर आपको सैम्पल पेपर चाहिए तो आप सैम्पल पेपर डाउनलोड कर लीजिए, अगर आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर चाहिए तो वो डाउनलोड कर लीजिए, और अगर आपको उसके सॉल्यूशंस चाहिए जो कि मैं प्रोवाइड कर रही हूँ, आप सॉल्यूशंस पे जाके क्लिक कीजिए। और ये धीरे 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 रोज़ अपडेट होगा, इसीलिए आप रोज़ एक बार जाके वेबसाइट को ज़रूर चेक कीजिए, क्योंकि एक साथ पूरा अपलोड कर पाना मुश्किल होता है, इसलिए धीरे धीरे हमने अपलोड करना शुरू किया है। ठीक है, अभी उसमें अपलोड हो, हो रहा है और जो अपलोड हो गया है उसको जाइए जल्दी से डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि यहाँ से आपके आने वाले 50% मार्क्स के जो, अ, रेसिपी होने वाली है वो आप यहाँ से ही ग्रैब कर लोगे, यानी कि आप तो ऐसे ही 50% स्कोर कर लोगे, क्योंकि ये पढ़कर अगर आप जाओगे तो यहाँ से ही आपके 50% क्वेश्चंस आने वाले हैं। और भी इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, अगर आपको सैम्पल पेपर, अ, के सॉल्यूशंस चाहिए तो सैम्पल पेपर के सॉल्यूशंस भी आपको धीरे-धीरे इसमें अपलोड कर रही हूं मैं, और सैम्पल पेपर के सॉल्यूशन के सारे वीडियो मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में बने हुए हैं, आप चैनल का प्लेलिस्ट जाके ज़रूर देखिए। वहां पे आपको toppers copy, previous year question paper, syllabus, blueprint सब कुछ मिलेगा। स्पेशल टिप्स भी मैंने दिया हुआ, तो प्लेलिस्ट में जाके एक बार ज़रूर चेक कीजिएगा मेरे चैनल के। और वेबसाइट में आपको टेस्ट का ऑप्शन भी है, आप वहां पे जाके टेस्ट भी दे सकते हैं, जी हाँ, जिससे आपको बहुत ही ईजी हो जाएगा। तो कुल मिला के ये वेबसाइट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको डेली एक बार ज़रूर चेक करना है। आप अभी जाकर उसमें सैम्पल पेपर, अ, क्वेश्चन पेपर जो प्रीवियस ईयर है उसको डाउनलोड कर लीजिए, और अगर आपको सॉल्यूशन भी चाहिए तो उसको भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। धीरे-धीरे वो अपलोड हो रहा है, इसलिए डेली अपलोड होगा कुछ ना कुछ इसमें, तो आप एक बार डेली ज़रूर जाके वेबसाइट को चेक कीजिएगा। और इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर लीजिए, कुछ भी डाउट है, कुछ भी पर्सनल गाइडेंस चाहिए तो इंस्टाग्राम के थ्रू मैं करती हूँ।
आप इंस्टाग्राम में मुझे मैसेज कर सकते हैं। बाकी टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन जरूर कीजिएगा क्योंकि उसमें भी इस पे जो अपडेट्स है डेली के वो ज़रूर डलते हैं। तो दोनों ही जगह आपको जाके ज्वाइन करना है, फॉलो करना है, बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो अगर और भी चीज़ें आपको चाहिए तो आप कमेंट में मुझे ज़रूर कमेंट कीजिएगा। इस वीडियो को अपने सारे दोस्तों को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक ज़रूर कीजिए क्योंकि इतनी मेहनत हम करते हैं आपके लिए। Thank you so much.